नमस्कार। सनातन धर्म में मूर्ति पूजा का विशेष महत्व है और हम लोग अगर किसी भी देवी देवता को देखें तो उनके हाथ में कोई ना कोई चीज़ होती है। अस्त्र होता है, शस्त्र होता है या फिर पुस्तक होती है या पुष्प होता है। वो किस लिए होता है और ये चिन्ह क्या दर्शाते हैं, ये किस गुण के प्रतीक हैं और ये हमें क्या शिक्षा देते हैं, आइए जानते हैं इसके बारे में। विष्णु जी सृष्टि के पालन करता हैं और विष्णु जी के चार भुजाएं हैं और विष्णु जी चारों भुजाओं में शंख, चक्र, गदा और कमल धारण किए हुए हैं और इसीलिए उन्हें विष्णु जी को चतुर्भुज भी कहा गया है। क्या हम लोगों ने कभी सोचा है कि ये चिन्ह क्या शिक्षा देते हैं हमें और ये किस गुण के प्रतीक है? शंख जो है वो ध्वनि का प्रतीक है। ध्वनि का प्रतीक अपने अंतरात्मा की आवाज़ से है। हम लोग जब भी कोई बुरा या अच्छा काम करते हैं तो हमें आभास हो जाता है मन ही मन में कि ये गलत हो रहा है या सही हो रहा है। तो अगर हम अपनी अंतरात्मा की आवाज़ को सुनकर काम करते हैं तो हम कभी गलत निर्णय नहीं लेंगे और जीवन बहुत सहज और सरल हो जाएगा। सुदर्शन चक्र भगवान जी का अमोघ अस्त्र है और यह दूरदर्शिता और दृढ़ संकल्प का प्रतीक है और यह हमें शिक्षा देता है कि हमें हमेशा दूरदर्शी और दृढ़ संकल्प वाला होना चाहिए। और जो पद्म है, पद्म एक कमल के पुष्प का नाम है। कमल हमेशा कीचड़ में रहता है और कीचड़ से अपने आप को दूर रखता है और इसी प्रकार से जीव को ये संसारिक मोह माया में रहकर भी उससे अपने आप को दूर रखना चाहिए, व्यसनों से दूर रखना चाहिए। और जो गदा है ये न्याय प्रणाली को दर्शाता है। गदा ईश्वर की अनंत शक्ति और बल का प्रतीक है और कर्मों के अनुसार ईश्वर जीव को उसके हिसाब से दंड प्रदान करते हैं। तो यह ईश्वरीय सत्ता की न्याय प्रणाली को दर्शाता है।